नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ संडे स्पेशल में thalposh की डिज़ाइन। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये जो thalposh है इसे हम टिक्की से बनाएंगे। तो सबसे पहले टिक्की बना लेते हैं। टिक्की बनाने के लिए इस तरह का ऊन ले लेंगे। मैं यहाँ लाल और पीला रंग में बना रही हूँ।
मैं यहाँ ऊन का क्रोशिया इस्तेमाल कर रही हूँ। ये क्रोशिया बारह नंबर का है।
इस तरह से भी गांठ लगा सकते हैं और इस तरह से चेन बना सकते हैं। इस तरह से ऊन को ले लेंगे और इस तरह से करेंगे। इस तरह से गांठ लगा देंगे। एक चेन हो गया है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये छठा, ये सातवां, ये आठवां, आठ चेन बनानी है। तो मैंने दोनों तरफ से बता दिया है किस तरह से आप यहाँ पर शुरुआत कर सकते हैं। अब इसे हमें इसमें फर्स्ट वाली चेन में हमें इसे जोड़ना है। अब ये दोनों से हमें इससे निकालनी है, ये दोनों में से हमें निकाल लेनी है। इस तरह का राउंड शेप बन जाएगा। अब हमें पफ बनानी है, तो इस तरह से इसे थोड़ा सा लंबा करेंगे और इस तरह क्रोशिया के ऊपर चढ़ाएंगे। इस तरह से लेंगे एक बार, ये दो बार, तीन बार, ये चार बार। इस तरह से हमें चार बार लेना है और ये सभी को बीचों बीच हमें इस ऊन से निकाल लेनी है इस तरह से, और इस तरह से चेन बना लेना है। इस तरह से एक पफ तैयार है। अब हमें यहाँ पर दो चेन बनानी है, एक, दो। फिर से अब हमें इसी तरह बनानी है। तो इस तरह क्रोशिया का ऊपर ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर इसके बीचों बीच निकाल लेंगे इस तरह से, और इसमें से भी हमें निकालना है इस तरह से, और इस तरह से चेन बना लेंगे। फिर हमें दो चेन बनानी है, एक, दो। दो चेन बनाने के बाद फिर से हमें पफ बनानी है। इस तरह से क्रोशिया के ऊपर ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार। हमें चार तक ही लेनी है।
और इस तरह से निकाल लेंगे और इस तरह से चेन बना लेंगे। फिर हमें दो चेन बनानी है। दो चेन बनाने के बाद फिर से हम पफ बनाएंगे। एक, दो, इस तरह से चार बार बनाने के बाद इस तरह से हमें चेन बना लेनी है। फिर से हमें दो चेन, एक, दो, इसी तरह हमें छः पफ बनानी है। चार बन गया है, अब दो और बनाएंगे। मैंने पांच बना ली है। इस तरह एक पफ बनाने के बाद दो बार चेन देना है। ये जो गैप है इसमें दो बार चेन देना है। हमने दो बार चेन दे दिया है। अब फिर से पफ बनानी है। इसी तरह से चार बार लेने के बाद इस तरह से छः पफ बनाने के बाद अब हमें दूसरा कलर जोड़ना है। तो हम यहाँ पर अभी जोड़ेंगे दूसरा कलर। मैं यहाँ पीला रंग ले रही हूँ। यहाँ पर पफ के बाद दो चेन लिया है। अब जो ये पफ के जो बीच में है हमें क्रोशिया लगा क्रोशिया लेना है और इस तरह से ये दूसरे रंग को इस तरह से अंदर से निकाल लेना है। इस तरह से बाद में हमें इसे जोड़ देना है। इसमें इसमें ये दोनों को बाद में बांध देना है ताकि खुले ना। तो अभी मैं नहीं बांध रही हूँ, बाद में बांधूंगी। अब निकालने के बाद अब हमें इसमें से लाल वाली में से निकाल लेना है इस तरह से। अब इसमें से हमें निकाल लेना है। ये पीला वाला धागा नीचे की तरफ से खींच ले। इस तरह से थोड़ा लंबा लेना है, इसके ऊपर ऊन को चढ़ा लेना है और फिर से उसी जगह पे इस तरह से पहले दो से निकालेंगे। इस तरह का हमें बनाना है। ये बनने के बाद अब एक ही चेन बनाएंगे। इस तरह से एक चेन बनाने के बाद अब जो ये गैप है इसमें हमें दो पफ बनानी है। तो इस तरह कुर्सी इस तरह कुर्सिया के ऊपर ऊन को चढ़ा लेंगे और इस तरह से फिर से पफ बनाएंगे। इस तरह से हमें चार बार लेना है और इन सभी को बीचों बीच से निकाल लेना है और इस तरह से चेन बना लेना है। अब हमें यहाँ पर दो चेन बनानी है, एक, दो, और फिर से इसी तरह का पफ इसी में बनानी है।
इस तरह से दो पफ बन जाने के बाद हमें एक चेन बनानी है। एक चेन बन गया। अब जो ये पफ है, पफ के ऊपर ही हमें फिर से बनानी है। इस तरह का जो हमने यहाँ पर बनाया है, इसी तरह का हमें अब इस पर बनाना है। तो क्रोशिया के ऊपर ले लेंगे उनको और इस तरह से निकाल कर पहले दो से निकालेंगे, फिर जाकर दो से निकालेंगे और फिर एक चेन बनाएंगे और इसमें दो पफ फिर से बनाना है। इस तरह से दो पफ बनाना है। मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ। इस तरह से आप गांठ लगा दे ताकि ये खुले ना, और इसे बाद में काट देंगे। अब हमें ये जो रेड वाली ऊन है, अब इसे हमें ज़रूरत नहीं है, तो इसे हमें भी, इसे भी हमें बांध देना है और यहाँ पर हमें काट देना है। इस तरह से गिन गिन कर पफ बनाए। एक पफ बन गया है। अब दो चेन, दो चेन फिर से पफ बनाएंगे। ये दो पफ बनने के बाद एक चेन फिर से पफ के ऊपर बनाएंगे। इस तरह से फिर एक चेन, फिर यहाँ पर दो पफ इसी तरह से। अब हमें दो चेन बनानी है, दो चेन फिर से पफ। ये बन गया है। अब हमें एक चेन बनानी है। एक चेन बना लिया। ये जो दो पफ है इसके बीच में हमें दो चेन बनानी है और इसके आगे एक चेन, इधर से भी एक चेन, इस तरह आगे पीछे एक एक चेन रहेगी और सिर्फ पफ के बीच में ही दो चेन बनेगी। अब हमें ये पफ के ऊपर बनाना है। इस तरह से फिर एक चेन और फिर से यहाँ दो पफ बनाएंगे, फिर यहाँ दो पफ बनाएंगे और यहाँ दो पफ बनाएंगे। अब ये लास्ट वाला पफ बना रहे हैं।
ये अब बन गया है। अब यहाँ पर हमें एक चेन लेना है। चेन लेने के बाद अब इसमें हमें बनाना है। ये जो हमने एक बनाया है क्रोशिया, इसके पहले एक बनाना है और यहाँ पर एक बनाना है। एक चेन लेने के बाद इस तरह क्रोशिया पर चढ़ा लेंगे और इस तरह से बना लेना है। एक बना लिया है और फिर से अभी हमें एक चेन लेना है और अब, अब हमें इसी तरह का यहाँ पर एक बनाना है। इस तरह का पहले जैसे एक बनेगा, फिर दो बनेगा, फिर जब अगला राउंड आएगा तो ये तीन बनेगी। फिर हमें एक चेन लेना है। अब हमें ये जो पफ है, पफ के बीचों बीच हमें फिर से इसी तरह का दो बनाना है। एक पफ बनाने के बाद फिर दो चेन, इस तरह दो चेन, फिर से इसी में हमें पफ बनानी है। दो पफ बनने के बाद अब हमें एक चेन बनाना है इस तरह से। और जो हमने यहाँ पर बनाया है क्रोशिया, तो इसके आगे एक और इधर बाद में एक बनाना है। पहले दो से निकालेंगे, फिर इस तरह से दो से निकालेंगे, एक चेन। अब इसमें हमें बनाना है, पहले दो से निकालेंगे, फिर दो से निकालेंगे, फिर से एक चेन, फिर से ये दोनों के बीच में हमें इसी तरह का दो पफ फिर से बनाना है। इस तरह से चार बार बनाने के बाद इस तरह से निकाल लेना है। अब हमें दो चेन देनी है। दो चेन के बाद फिर से पफ बना लेना है। इस तरह से अब हमें यहाँ पर एक ही चेन बनानी है। बस ये ध्यान रखना है कि पफ के बीच में दो चेन और दोनों तरफ एक एक चेन बनानी है। अब हमें यहाँ पर बना लेना है। ऊपर से कुर्सिया कुर्सिया पर उनको चढ़ा लेंगे और यहाँ से बनाएंगे। इस तरह एक बनने के बाद फिर एक चेन, फिर अब यहाँ पर बनाएंगे।
इस तरह से फिर एक चेन। अब हमें फिर से इसके बीच में दो पफ बनानी है इसी तरह से। दो पफ बनाने के बाद अब हमें एक चेन बनानी है। इसी तरह से कंप्लीट कर लेना है यहाँ तक। अब ये लास्ट वाला है। पफ बनाने के बाद फिर से हमें एक चेन बनानी है। इस तरह से बनाने के बाद अब जो जैसे कि पहले ये यहाँ पर एक बनी थी, यहाँ दो बनी है, तो अब इस लाइन में तीन बनेगी। पहले दो से लेंगे, फिर जाकर दो से निकालेंगे, फिर एक चेन, फिर इसी तरह से फिर एक चेन, फिर से एक चेन। अब यहाँ पर हमें इसी तरह का दो पफ बीच में बनाना है। एक पफ बनाने के बाद दो बार चेन, फिर से पफ बनाएंगे। बस ये याद रखना है, ये दोनों पफ के बीच में दो चेन बनेगी और सभी जगह एक एक चेन बनेगी। अब हमें एक चेन बनानी है। अब यहाँ पर हमें बना लेना है इस तरह से। फिर एक चेन, फिर से एक चेन। अब यहाँ पर हमें पफ बनानी है। फिर दो चेन, फिर से पफ। इस तरह बनाने के बाद फिर से एक चेन और फिर से यहाँ पर एक बार बनाएंगे और यहाँ पर एक बार बनाएंगे और यहाँ पर एक बार बनाएंगे। इसी तरह से ये कंप्लीट कर लेना है। अब ये लास्ट वाला है, इसमें पफ बनाएंगे दो।
फिर से इसी में पफ बनाएंगे। ये लास्ट पफ बनाएंगे। इस तरह बनाने के बाद अब हमें फिर हमें इसमें हमें चेन बनानी है। एक चेन, ये दूसरी चेन। अब हमें इसी तरह से चारों तरफ एक राउंड बनानी है, इसलिए मैंने यहाँ पर दो चेन लिया है। एक चेन लेंगे, फिर एक चेन, एक बार बनाएंगे और एक चेन लेंगे। अब हमें दो चेन बनानी है। ये पफ के आगे पीछे दो दो चेन रहेगी।
हाँ हेलो। नहीं नहीं।
इस तरह से बनाने के बाद फिर से दो चेन, यहाँ हमने दो चेन लिया और इधर दो चेन लेना है।
हाँ,
इस तरह से,
उसका वेबसाइट पे तो गया था मैं, लेकिन मैं खोजना पड़ेगा उसका वो
इस तरह से अब हमें पूरे में बना लेना है, पूरे राउंड करना है।
एडमिट कार्ड।
बस ये पफ के इधर दो चेन और इधर दो चेन, बाकी जगह एक एक चेन लेना है।
वो नोटा से फेंका था मेरे को।
अब ये यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से हमने शुरू किया था, अब इस जगह पे हमें फिनिशिंग कर देना है। अब यहाँ पर दो चेन देंगे और इस जगह पे फिनिशिंग करना है और इसे काट देना है। इस तरह से गांठ लगा देना है और ये टिक्की बनके तैयार है। इस तरह से टिक्की बनाने के बाद अब हमें इसे जोड़ना है। बनाने के बाद जैसे इस जगह और इस जगह इस तरह से हल्का सा खींच लेना है इस तरह से। अब इसे हमें इस तरह से जोड़ना है, सीधे की तरफ जोड़ना है। यहाँ से यहाँ तक हमें जोड़ना है। हमें यहाँ पर क्रूसिया लेके जाना है इस तरह से और इसी के ऊपर ये दूसरे वाले में और इस तरह से ऊन ले लेना है। इस तरह से ऊन ले लेना है।
इस तरह से क्रोशिया निकाल लेंगे और इसी तरह से हमें इसी तरह से दोनों को साथ में लेके इस तरह से क्रोशिया निकालना है। फिर अब यहाँ पर लेंगे इस तरह से, अब इसके ऊपर लेंगे। इस तरह से निकालने के बाद इस तरह से निकालेंगे और ये जो ऊपर का पोर्शन है ये चेन बनता जाएगा। फिर यहाँ पर लेंगे और इस जगह पे लेंगे और इसे हल्के हाथों से ही बनाना है। अब फिर से हमें इस जगह पे लेना है इस तरह से। बस इतना तक ही हमें बनाना है। अब इसे हमें नीचे की तरफ निकाल लेना है इस तरह से। अब इसी तरह से हमें और भी जोड़ना है। अब जैसे कि यहाँ से यहाँ तक अब हमें ये इसमें जोड़ना है, ये दोनों पफ के बीचों बीच इस तरह से। ये जोड़ने के बाद फिर यहाँ जो गैप है हमें इसमें ले जाना है। एक बार हम गैप में, एक बार हम गैप में से निकालेंगे और एक बार जो ये वाली है इसमें से निकालना है हमें इस तरह से। इस तरह से हमें यहाँ तक जोड़ना है। यहाँ तक जोड़ने के बाद फिर से हमें इसी तरह से आगे जोड़ते जाना है। फिर हमें यहाँ बीच में लेना है।
इस तरह से फिर इसमें और इसमें यहाँ तक हमें जोड़ लेना है। इसी तरह से हमें पूरा राउंड जोड़ना है। इस तरह से हमें जोड़ लेना है और फिर हमें ये इधर से यहाँ तक जोड़ना है, यहाँ तक। इसी तरह से एक बार इसमें लेकर हमें जोड़ना है और एक बार जो ये गैप वाली जगह है इसमें हमें जोड़ना है। इस तरह से यहाँ तक करना है। अब यहाँ पर लास्ट करेंगे। अब यहाँ पर उनको तोड़ देंगे। इस तरह से यहाँ पर गांठ लग जाएगी तोड़ने के बाद। अब इसी तरह से हमें यहाँ तक करना है, यहाँ पर यहाँ तक करना है। बस ये ध्यान रखना है, इसे हमें सीधा में ही करना है। और ये जो एक्स्ट्रा ऊन है या तो इसी समय काट सकते हैं या बनने के बाद काट सकते हैं। इसी तरह से चारों तरफ हमें जोड़ लेना है। जो लास्ट में आएगा तो उसे ऊन को नहीं तोड़ना है। और इसी तरह से हमें इसे चारों तरफ से इस तरह से डिजाइन देना है। जो गैप है इसमें देंगे इस तरह से। फिर एक चेन लेंगे। इस तरह से हमें चारों तरफ से करना है। इस तरह से चारों तरफ कर लेना है। हल्के हाथों से ही बनाना है इसे। इसी तरह से पूरे को हमें कर लेना है। इस तरह से हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। एक बार दो बार, ये तीन बार। तीन बार इस तरह डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर चेन लेंगे, फिर दो छोड़ देंगे। इस तरह तीन बनाने के बाद फिर एक चेन, फिर दो छोड़ देंगे, फिर एक चेन, फिर दो छोड़ेंगे। चारों तरफ से इस तरह कंप्लीट कर लेना है और इस जगह पे आके हमें जॉइंट कर देना है। इस तरह से। अगर इसको बड़ा करना चाहते हैं तो ये और बड़ा हो सकता है, इसे और भी बड़ा कर सकते हैं इस तरह का बॉर्डर डाल के। अगर यहाँ पर तीन है तो यहाँ पर तीन की जगह चार भी डाल सकते हैं और इस जगह पे दो डाल सकते हैं। तो इस तरह करके अगर बड़ा करना चाहते हैं तो इसे बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहीं पर फिनिश कर दे रही हूँ। और इस जगह पे झालर लगा देंगे, इस तरह से गांठ लगा देना है। इस तरह दो उंगलियों के बीच में इस तरह ऊन को लपेट लेना है। मैंने यहाँ तेरह बार लपटी हूँ, आप पंद्रह बार भी लपेट सकते हैं।
इस तरह से अच्छे से गांठ लगा लेना है और इस तरह से काट लेना है। जब यहाँ पर गांठ लगाएं तो टाइट से गांठ लगाना है। अब यहाँ बीचों बीच इस तरह से एक इसमें से लेकर हमें इसे बांध देना है इस तरह से, और इसे सामान से हमें काट लेना है ताकि देखने में अच्छा लगे। इस तरह से यहाँ भी लगा लेना है और इस जगह, इस जगह और इस जगह और इस जगह पे लगा लेना है। अगर और लगाना चाहते हैं तो इस जगह पर भी आप लगा सकते हैं, ये वाली जगह पे। इस तरह से झालर पूरे में लगा ले, आप यहाँ पर भी दे सकते हैं, लेकिन मैंने इस जगह पे जॉइंट वाली जगह पे झालर बनाई हूँ, तो आप अपने अनुसार से और भी इस जगह पे भी डाल सकते हैं, इस जगह पे भी डाल सकते हैं। इस तरह करके पूरा कंप्लीट कर लेना है। उम्मीद है आज की thalposh की डिज़ाइन पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।